Welcome back to my YouTube channel दोस्तों, आज के इस न्यू लेक्चर में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे appendicitis के बारे में कि एक्चुअल में appendicitis क्या होता है, appendicitis के क्या क्या Causes होते हैं, क्या रिस्क फैक्टर होते हैं और appendicitis की क्या Pathophysiology होती है, appendicitis के कंडीशन में कौन कौन से Sign देखने को मिलते हैं, कौन कौन Symptoms देखने को मिलते हैं, इसके साथ साथ पेशेंट को कैसे डायग्नोस किया जाता है, क्या इसमें ट्रीटमेंट, क्या मैनेजमेंट हम देते हैं और पेशेंट में क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिलते हैं, ये सारा कुछ आज के इस लेक्चर में बहुत ही सिंपल तरीके से डिस्कस करेंगे। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। जो appendicitis है बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि ये appendicitis से कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जो आपके ईयरली या फिर सेमेस्टर वाइज एग्जाम्स होते हैं वहाँ पर भी appendicitis से रिलेटेड चीज़ें पूछी जाती हैं, राइट। तो चलिए समझते हैं एग्जैक्टली appendicitis क्या होता है। दोस्तों यहाँ पर हम appendicitis की बात करें तो जो appendicitis होती है ये हमारे एक डाइजेस्टिव सिस्टम का डिसऑर्डर है। देखिए appendicitis के कंडीशन में होता क्या है, appendicitis is the inflammation of the appendix. बहुत ही सिंपल है। Appendicitis में क्या होता है कि अपेंडिक्स में जब इन्फ्लामेशन डेवलप हो जाता है तो इस कंडीशन को हम लोग बोलते हैं appendicitis. क्या होता है appendicitis के कंडीशन में क्या होता है, जो अपेंडिक्स होता है, जो अपेंडिक्स होता है इसमें जब इन्फ्लामेशन डेवलप हो जाता है तब इस कंडीशन को हम लोग बोलते हैं appendicitis. क्या बोलते हैं? Appendicitis. अब ये हम जान लेते हैं यहाँ पर कि ये अपेंडिक्स क्या होता है। जो अपेंडिक्स होता है ये एक स्मॉल पाउच होता है जो कि अटैच होता है beginning of the large intestine. जो अपेंडिक्स होता है ये एक स्मॉल पाउच लाइक स्ट्रक्चर होता है जो कि लार्ज इंटेस्टाइन के बिगिनिंग पार्ट या फिर लार्ज इंटेस्टाइन का जो फर्स्ट पार्ट होता है, लार्ज इंटेस्टाइन के जो फर्स्ट पार्ट होता है उसको बोलते हैं अपेंडिक्स। ठीक है, तो अपेंडिक्स क्या होता है, एक स्मॉल पाउच स्ट्रक्चर होता है जो कि लार्ज इंटेस्टाइन के बिगनिंग पार्ट से अटैच होता है। इस अपेंडिक्स में जब इन्फ्लामेशन डेवलप हो जाता है तो इस कंडीशन को हम लोग बोलते हैं appendicitis. जैसा कि यहाँ पर आप लोग इमेज में देख सकते हो, नॉर्मल कंडीशन में क्या होता है, कुछ अपेंडिक्स इस इस तरीके का होता है। इस अपेंडिक्स में जब इन्फेक्शन इन्फ्लामेशन डेवलप हो जाता है तो ये जो अपेंडिक्स होता है ये कुछ इस तरीके का देख, देखने को मिलता है। इस कंडीशन को हम लोग बोलते हैं appendicitis, राइट। अब यहाँ पर हम बात करते हैं इटियोलॉजी की कि भाई यहाँ पर जो appendicitis होता है इसके क्या क्या Causes होते हैं, क्या इसकी इटियोलॉजी होती है। इटियोलॉजी की यहाँ पर बात करें तो दोस्तों यहाँ पर जो appendicitis होता है ये मोस्ट कॉमनली ऑब्स्ट्रक्शन के कारण देखने को मिलता है, ठीक है। जब भी अपेंडिक्स में किसी भी टाइप का ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है तो उस ऑब्स्ट्रक्शन के कारण क्या होता है, appendicitis डेवलप हो जाता है। देख देखते हैं कौन कौन से ऑब्स्ट्रक्शन होते हैं। जो फर्स्ट यहाँ पर है वो है फीकोलिथ्स। फीकोलिथ्स क्या होते हैं, हार्डेंड स्टूल। जो स्टूल होता है उसके कुछ जो हार्ड पार्ट्स होते हैं उसको बोलते हैं फीकोलिथ्स। ये जो फीकोलिथ्स होते हैं ये क्या होते हैं, अपेंडिक्स में फंस जाते हैं। ये जब फीकोलिथ्स यानी कि स्टूल के पार्ट जब जब अपेंडिक्स में फंस जाते हैं तब क्या होता है, वहाँ पर ऑब्स्ट्रक्शन कॉज कर देते हैं। और जब ऑब्स्ट्रक्शन होता है अपेंडिक्स में तो उस ऑब्स्ट्रक्शन के कारण क्या होता है, कई सारे हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म, कई सारे पैथोजेंस उस अपेंडिक्स में ट्रैप हो जाते हैं, फंस जाते हैं। और जब पैथोजेंस माइक्रो ऑर्गेनिज्म जब ट्रैप होते हैं उस अपेंडिक्स में तो वहाँ पर इन्फेक्शन और इन्फ्लामेशन डेवलप कर देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर जो है वो है लिम्फॉइड हाइपरप्लेजिया। मान लीजिए जो अपेंडिक्स है, जो अपेंडिक्स है वहाँ पर जो लिम्फॉइड टिश्यू होते हैं, जो लिम्फॉइड टिश्यू होते हैं उनका अगर इनलार्जमेंट हो जाता है तो जिसकी वजह से क्या होता है, वहाँ पर ऑब्स्ट्रक्शन हो सकता है, ठीक है। लिम्फॉइड टिश्यू के इनलार्जमेंट की वजह से क्या हो सकता है, ऑब्स्ट्रक्शन हो सकता है, जिसकी वजह से यहाँ पर appendicitis हो सकता है। नेक्स्ट यहाँ पर ट्यूमर्स। कई बार क्या होता है कि जो अपेंडिक्स होता है वहाँ पर कोई ट्यूमर डेवलप हो गया, कोई मैलिग्नेंसी, कोई कैंसरस कंडीशन, ठीक है, कोई बेनाइन ट्यूमर, कोई मैलिग्नेंट ट्यूमर डेवलप हो गया, तो ट्यूमर के कारण क्या होता है, ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है। और जब ऑब्स्ट्रक्शन होगा तब क्या होगा, ऑब्स्ट्रक्शन के कारण कई सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म वहाँ पर ट्रैप हो जाते हैं और इन्फेक्शन, इन्फ्लामेशन कॉज कर देते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर पैरासाइटिक इन्फेक्शन। कई बार क्या होता है, पैरासाइटिक इन्फेक्शन की वजह से हो जाता है, या फिर कोई फॉरेन बॉडी जो है अपेंडिक्स में फंस सकता है, जिसकी वजह से क्या होता है, इन्फ्लामेशन डेवलप हो जाता है, राइट। तो ये कुछ कॉमन कॉज हैं जिसकी वजह से यहाँ पर appendicitis देखने को मिलता है, ओके। अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं Pathophysiology की, कि भाई यहाँ पर जो appendicitis होता है कैसे कैसे डेवलप होता है। देखिए यहाँ पर होता क्या है, सबसे पहले सबसे पहले क्या होता है, ऑब्स्ट्रक्शन होता है। कहाँ पर, अपेंडिक्स में। अपेंडिक्स कहाँ होता है, जो लार्ज इंटेस्टाइन का जो फर्स्ट पार्ट होता है, जो बिगनिंग पार्ट होता है, उस अपेंडिक्स में ऑब्स्ट्रक्शन होता है। ऑब्स्ट्रक्शन के कारण क्या होता है, प्रेशर इंक्रीज होता है, ठीक। अपेंडिक्स के अंदर प्रेशर इंक्रीज होता है, जिसके कारण क्या होता है, within the appendix causing bacterial overgrowth and inflammation, ठीक है। प्रेशर इंक्रीज होता है, ऑब्स्ट्रक्शन होता है अपेंडिक्स के अंदर और वहाँ पर बैक्टीरियल ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है, बैक्टीरियल ग्रोथ होती है और इन्फ्लामेशन डेवलप हो जाता है, ठीक है।
अब क्या होता है, यही इन्फ्लामेशन अगर लंबे समय तक रहता है, उसको ट्रीट ना किया जाए, अगर इस इन्फ्लामेशन को अगर ट्रीट नहीं किया जाता है तब क्या होता है, तब होता है इस्चीमिया, यानी कि ब्लड सप्लाई अपेंडिक्स में रिड्यूस होने लगती है, ठीक है, ब्लड सप्लाई रिड्यूस होने लगती है, इस्चीमिया डेवलप होता है। और जब इस्चीमिया होता है, ब्लड सप्लाई रिड्यूस होती है, तो उसके कारण नेक्रोसिस होने लगती है, यानी कि जो अपेंडिक्स के जो टिश्यूज, जो सेल्स हैं, उनकी डेथ होने लगती है, ठीक है। अब सिंपल सी बात है कि अपेंडिक्स जो होता है, ये जो अपेंडिक्स होता है, इसकी सेल्स की अगर डेथ होगी, यहाँ पर नेक्रोसिस होगी, इस्चीमिया होगा, तब क्या होगा, जो अपेंडिक्स है ये फट सकता है, ठीक है। अपेंडिक्स क्या होता है, परफोरेट हो जाता है अगर इसको ट्रीट ना किया गया तो, ठीक है। और यहाँ पर जब अपेंडिक्स फट जाता है, परफोरेट हो जाता है, तब ये एक लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन बन सकती है, बहुत ही डेंजरस कंडीशन बन जाती है, ठीक है। तो ये है हमारी Pathophysiology. कई बार क्या होता है, यहाँ पर जब भी परफोरेट होता है अपेंडिक्स तो उस कंडीशन में इमरजेंसी सर्जरी करनी पड़ती है, राइट। अच्छा, अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस की, यानी कि Sign और Symptoms की, कि भाई यहाँ पर अपेंडिसाइटिस के कंडीशन में कौन-कौन से Sign और Symptoms देखने को मिलते हैं। Sign और Symptoms की यहाँ पर हम बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं क्लासिक Symptoms की। कई सारे क्लासिकल Symptoms यहाँ पर देखने को मिलते हैं, जैसे कि जो फर्स्ट है वो है पेन इन मैकबर्नी पॉइंट। ये यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैकबर्नी पॉइंट। Appendicitis के कंडीशन में क्या होता है कि जो मैकबर्नी पॉइंट होता है वहाँ पर पेशेंट में पेन देखने को मिलता है, ठीक है। मैकबर्नी पॉइंट पर पेशेंट को पेन फील होता है। अगर मैकबर्नी पॉइंट पे पेशेंट को पेन फील हो रहा है तो इसका मतलब है पेशेंट को अपेंडिसाइटिस हो सकता है। अब भाई ये मैकबर्नी पॉइंट होता क्या है, होता कहाँ पर है? मैकबर्नी पॉइंट की बात करें तो यहाँ पर आप लोग इमेज में देख सकते हो कि ये जो एंटीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन होता है, ये जो right anterior superior iliac spine से लेकर के अम्बिलिकस तक की ये जो बीच का जो डिस्टेंस होता है, ये जो बीच का डिस्टेंस होता है right anterior superior iliac spine से लेकर के अम्बिलिकस तक की, इसके बीच का जो डिस्टेंस होता है, इस डिस्टेंस का lies one third, lies one third यहाँ पर एक पॉइंट होता है जिसको बोलते हैं मैकबर्नी पॉइंट, ठीक है। यहाँ पर एक पॉइंट होता है जिसको बोलते हैं McBurney point. Lies, lies one third क्या होता है, यहाँ पर जो पॉइंट होता है उसको बोलते हैं मैकबर्नी पॉइंट। यहाँ पर अगर आप पेशेंट को पेशेंट को इस पॉइंट पर अगर आप टच करेंगे तो पेशेंट को पेन फील होगा, ठीक है। ये यहाँ पर समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट यहाँ पर जो नेक्स्ट यहाँ पर जो Sign है, जो सिम्टम है, वो है एनोरेक्सिया। पेशेंट में क्या होगा, Appendicitis के कंडीशन में एनोरेक्सिया देखने को मिलता है। एनोरेक्सिया का मतलब loss of appetite, right, patient को भूख नहीं लगता है। नेक्स्ट यहाँ पर पेशेंट में नोजिया और वोमिटिंग देखने को मिलता है जो कि मोस्ट कॉमन है, और लो ग्रेड फीवर पेशेंट में देखने को मिलता है क्योंकि पेशेंट के बॉडी के अंदर इन्फेक्शन है, तो इसीलिए यहाँ पर क्या होता है, पेशेंट में फीवर देखने को मिलता है, ठीक है, लो ग्रेड फीवर देखने को मिलता है। नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करते हैं कुछ एडिशनल Symptoms की। एडिशनल Symptoms की यहाँ पर बात करें तो जो एडिशनल Symptoms हैं ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं जो आपको याद रखने की ज़रूरत है। जो फर्स्ट है वो है रीबाउंड टेंडरनेस। जो Appendicitis के पेशेंट होते हैं उसमें रीबाउंड टेंडरनेस देखने को मिलती है। रीबाउंड टेंडरनेस का मतलब होता है pain upon release of pressure. Rebound tenderness का मतलब होता है कि जिस जगह पर टेंडरनेस होती है वहाँ पर जब आप प्रेशर अप्लाई करेंगे, जैसे कि मान लीजिए ये एब्डोमेन है, ठीक है, एब्डोमेन है, इस जगह पर टेंडरनेस है, इस टेंडरनेस पर जब आप प्रेशर अप्लाई करेंगे तो प्रेशर अप्लाई करने के बाद जब प्रेशर को आप रिलीज करेंगे तो प्रेशर रिलीज करते टाइम पर पेशेंट को बहुत ज़्यादा पेन फील होता है, ठीक है, इसको बोलते हैं हम लोग रीबाउंड टेंडरनेस, राइट। नेक्स्ट यहाँ पर जो वो है वो है रॉसिंग Sign. ये भी यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, रॉसिंग Sign. अब भाई रॉसिंग Sign क्या होता है? रॉसिंग Sign को समझने के लिए यहाँ पर हम लोग एक इमेज की मदद से समझते हैं, ठीक है। Pain in the right lower quadrant with palpation of the left lower quadrant, इसको हम इमेज की मदद से समझते हैं। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, रॉसिंग Sign में क्या होता है कि जब आप लेफ्ट लोअर क्वाड्रेंट को पाल्पेट करेंगे, जब आप लेफ्ट लोअर क्वाड्रेंट को पाल्पेट करेंगे तो पेशेंट को राइट लोअर क्वाड्रेंट में पेशेंट को पेन फील होता है, क्योंकि यहाँ पर जो गैस होता है, यहाँ पर जो लेफ्ट लोअर क्वाड्रेंट में जो गै, जो गैस होता है, यहाँ पर जब आप पाल्पेट करेंगे तो ये जो गैस होता है ये राइट लोअर क्वाड्रेंट में आ जाता है, जिसकी वजह से पेशेंट को पेन फील होता है। तो इसको हम लोग बोलते हैं रॉसिंग साइंस, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर क्या है, नेक्स्ट जो यहाँ पर है वो है सॉस Sign. सॉस Sign में क्या होता है, आइए समझते हैं। Psoas sign, pain with passive extension of the right hip. देखिए इसको भी हम इमेज की मदद से समझते हैं। सॉस Sign में क्या होता है, पेशेंट को लेफ्ट लेटरल पोजीशन देते हैं। पेशेंट को क्या देते हैं, सबसे पहले हम लोग लेफ्ट लेटरल पोजीशन देते हैं। उसके बाद पेशेंट का जो राइट हिप होता है, पेशेंट का जो राइट हिप होता है इसको एक्सटेंड करते हैं। पेशेंट के राइट हिप को एक्सटेंड करते हैं। जब पेशेंट के राइट हिप को एक्सटेंड करते हैं तब क्या होता है, पेशेंट को पेन फील होता है। इसको बोलते हैं सॉस Sign.
राइट। नेक्स्ट यहाँ पर जो Sign है वो है आपका ऑब्चुरेटर Sign. ऑब्चुरेटर Sign में क्या होता है, pain with internal rotation of the right hip. इसको भी हम इमेज की मदद से समझते हैं। ऑब्चुरेटर Sign में क्या होता है कि पेशेंट को हम लोग सुपाइन पोजीशन देते हैं और सुपाइन पोजीशन देने के बाद क्या करते हैं, जो पेशेंट का राइट हिप होता है, राइट हिप जो होता है उसको इंटरनली रोटेट करते हैं, इंटरनली रोटेट करते हैं पेशेंट के राइट हिप को। तो राइट हिप को जब पेशेंट को इंटरनली रोटेट करते हैं तो पेशेंट में पेन फील होता है, ठीक है। इसको बोलते हैं हम लोग ऑब्चुरेटर Sign, राइट। अच्छा, अब हम लोग बात कर लेते हैं डायग्नोस्टिक टेस्ट की। पेशेंट को कैसे आप लोग डायग्नोस करोगे। डायग्नोस्टिक टेस्ट की बात करें तो सबसे पहले हम यहाँ पर पेशेंट का फिजिकल एग्जामिनेशन करते हैं। फिजिकल एग्जामिनेशन की बात करें तो यहाँ पर हम लोग आ, क्या असेस करते हैं, असेसमेंट ऑफ क्लासिक Symptoms. हमने अभी कुछ Symptoms और साइंस को डिस्कस किया है, उन Sign और Symptoms को असेस करना है, ठीक है, फिजिकल एग्जामिनेशन में। नेक्स्ट यहाँ पर हम लोग कुछ लेबोरेटरी टेस्ट करवाते हैं, जैसे कि लेबोरेटरी टेस्ट की बात करें तो डब्ल्यूबीसी काउंट हम लोग चेक करते हैं, ठीक है। डब्ल्यूबीसी काउंट क्यों चेक करते हैं, क्योंकि बॉडी के अंदर जब इन्फेक्शन होता है तो जो डब्ल्यूबीसी काउंट है वो इंक्रीज देखने को मिलता है, ठीक है। अगर डब्ल्यूबीसी का काउंट बढ़ा हुआ है तो इसका मतलब बॉडी के अंदर इन्फेक्शन है। नेक्स्ट यहाँ पर सी रिएक्टिव प्रोटीन, ब्लड के अंदर क्या होता है, जो सी रिएक्टिव प्रोटीन होता है वो बढ़ जाता है। सी रिएक्टिव प्रोटीन ब्लड के अंदर देखने को मिलता है जब भी बॉडी के अंदर इन्फ्लामेशन होता है, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, वो लेबोरेटरी टेस्ट करवाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर पेशेंट में अल्ट्रासाउंड करवा सकते हैं, अल्ट्रासाउंड से कंफर्म हो जाता है। Useful in children and pregnant women, जो चिल्ड्रन हैं या फिर जो प्रेग्नेंट वुमेन हैं उनमें आइडेंटिफाई करने के लिए कि भाई जो अपेंडिक्स है वो इनलार्जमेंट, अपेंडिक्स का इनलार्जमेंट, अपेंडिक्स में इन्फ्लामेशन, इन चीज़ों को आइडेंटिफाई करने के लिए हम लोग अल्ट्रासाउंड करवाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर अगर अल्ट्रासाउंड से विजिबल नहीं हो पाता है, कंफर्म नहीं हो पाता है, तो हम लोग सीटी स्कैन करवाते हैं। सीटी स्कैन में हम लोग डिटेल स्टडी कर लेते हैं अपेंडिक्स की, ठीक है। उसमें अगर कोई भी इन्फ्लामेशन होगा, ठीक है, कोई भी किसी भी टाइप की अगर एबनॉर्मलिटी होगी तो हमें सीटी स्कैन से पता लग जाता है, राइट। तो ये कुछ डायग्नोस्टिक टेस्ट हैं जिनसे हम लोग Appendicitis को डायग्नोज कर सकते हैं। अब हम लोग बात करते हैं मैनेजमेंट की। अब भाई पेशेंट को क्या मैनेजमेंट प्रोवाइड करेंगे, मैनेजमेंट की यहाँ पर हम लोग बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर पेशेंट को नॉन ऑपरेटिव मैनेजमेंट प्रोवाइड किया जाता है। कौन सा मैनेजमेंट? नॉन ऑपरेटिव मैनेजमेंट, मतलब इसमें हम लोग पेशेंट को मेडिकेशंस प्रोवाइड करते हैं, किसी भी टाइप का ऑपरेशन नहीं करते हैं। इसमें हम लोग पेशेंट को मेडिकेशन प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि एंटीबायोटिक्स।
पेशेंट को हम लोग appendicitis के कंडीशन में सबसे पहले एंटीबायोटिक्स देते हैं। मान लीजिए अगर एंटीबायोटिक्स से पेशेंट रिकवर नहीं हुआ तो हम सर्जरी की तरफ जाते हैं। सबसे पहले हम पेशेंट को एंटीबायोटिक्स ही प्रिस्क्राइब करते हैं अगर कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं है, ठीक है। अगर अनकॉम्प्लिकेटेड appendicitis है, ठीक है, माइल्ड कंडीशन है, तब हम लोग एंटीबायोटिक्स पेशेंट को प्रिस्क्राइब करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर ऑपरेटिव मैनेजमेंट। ऑपरेटिव मैनेजमेंट का मतलब पेशेंट को पेशेंट में ऑपरेशन किया जाता है। ऑपरेशन के थ्रू पेशेंट के अपेंडिक्स को रिमूव कर दिया जाता है, ठीक है। कौन सा, जिसका नाम होता है अपेंडेक्टोमी। Appendicitis के कंडीशन में कौन सी सर्जरी करते हैं, अपेंडेक्टोमी। अपेंडेक्टोमी में क्या करते हैं, जो जो अपेंडिक्स होता है उसको सर्जिकली रिमूव कर देते हैं, क्योंकि जो अपेंडिक्स होता है उसमें इन्फ्लामेशन हो गया है, ठीक है। अगर उसको हम लोग अगर उसको हम लोग रिमूव नहीं करेंगे तो जो अपेंडिक्स है वो रप्चर हो सकता है, या फिर कई बार रप्चर के कंडीशन में भी अपेंडिक्स को इमरजेंसी सर्जरी के थ्रू रिमूव किया जाता है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर जो ऑपरेटिव मैनेजमेंट होता है ये दो तरीके से किया जा सकता है। एक तो आपका लेप्रोस्कोपिक अपेंडेक्टोमी होता है। लेप्रोस्कोपिक अपेंडेक्टोमी में क्या होता है कि लेप्रोस्कोप की मदद से किया जाता है। लेप्रोस्कोप की मदद से जो सर्जरी होती है उसमें बहुत ही मिनिमल इंसीजन दिया जाता है, ठीक है, बहुत ही मिनिमल इंसीजन होता है और उसकी जो रिकवरी होती है फास्ट होती है, ठीक है, शॉर्टर रिकवरी होती है। या फिर अगर लेप्रोस्कोपिक अपेंडेक्टोमी पॉसिबल नहीं होता है तब हम लोग ओपन अपेंडेक्टोमी करते हैं, ठीक है, पेशेंट में ओपन अपेंडेक्टोमी करते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पर लास्ट में बात कर लेते हैं कॉम्प्लिकेशंस की। अब भाई पेशेंट में क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिलेंगे। जो appendicitis के पेशेंट होते हैं उसमें उनमें अगर हम कॉम्प्लिकेशंस की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर परफोरेशन देखने को मिलता है। मान लीजिए किसी पेशेंट को अपेंडिक्स appendicitis हुआ है, अगर उसको टाइमली ट्रीट ना किया जाए तो तो क्या होता है, जो अपेंडिक्स होता है परफोरेट हो जाता है, जैसा कि हमने Pathophysiology में बात किया था। जो अपेंडिक्स होता है परफोरेट हो जाता है और अगर अपेंडिक्स अगर परफोरेट हो गया तो ये बहुत ही डेंजरस कंडीशन बन जाती है, ठीक है। अपेंडिक्स के परफोरेशन की वजह से पेशेंट में पेरिटोनाइटिस हो सकता है। क्या हो सकता है, पेरिटोनाइटिस हो सकता है, ठीक है। इन्फ्लामेशन ऑफ the peritoneum, जो पेरिटोनियम होता है उसमें इन्फ्लामेशन हो सकता है, क्योंकि जो अपेंडिक्स होता है उसमें ऑलरेडी इन्फेक्शन है, ठीक है, और अपेंडिक्स जब रप्चर होगा तो जो इन्फेक्शन है वो आसपास के एरिया में स्प्रेड हो जाएगा, ठीक है। तो पेशेंट में क्या होगा, पेरिटोनाइटिस होगा, जो एब्डोमिनल कैविटी है वहाँ पर क्या हो जाएगा, इन्फ्लामेशन हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर अब्सेस फॉर्मेशन।
जो अपेंडिक्स है वहाँ पर अब्सेस का फॉर्मेशन हो सकता है, पस का फॉर्मेशन हो सकता है, ठीक है। सीवियर कंडीशन में जो एब्डोमिनल कैविटी है वहाँ पर पस का फॉर्मेशन हो सकता है, राइट। नेक्स्ट यहाँ पर क्या होगा, पेशेंट में सेप्टिसीमिया देखने को मिल सकता है। सेप्टिसीमिया का मतलब systematic infection due to bacterial spreading from appendix. जब अपेंडिक्स रप्चर होता है तो अपेंडिक्स रप्चर होने के बाद पूरे बॉडी के अंदर इन्फेक्शन स्प्रेड हो सकता है, और पूरे बॉडी के अंदर अगर इन्फेक्शन स्प्रेड हो जाता है तो उसको बोलते हैं सेप्टिसीमिया, ठीक है। तो ये बहुत ही लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन बन जाती है पेशेंट की, इसमें जान भी जा सकती है अगर इसको टाइमली ट्रीट ना किया जाए। ओके, तो ये था हमारा अपेंडिसाइटिस। आई होप आप लोग सारी चीज़ें समझ गए होंगे। अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप हमारे GS Medical Academy application को डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले स्टोर से, वहाँ पर आपको ये पीडीएफ नोट्स मिल जाएगा। Okay, so thank you so much for the watching.